नारी नहीं है अबला ये बात है पुरानी, नारियों की गोद में ही पलती है जिंदगानी। नारी है घर की लक्ष्मी सिंदूर बन के दमके, मौका पड़े तो चूड़ियां तलवार बन के खनके।
नमस्कार, BT News Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कुमार गौरव। बिहार में पंचायत चुनाव की सरगर्मी काफ़ी जोरों पर है और इस वक्त हमारी मौजूदगी चेरिया बरियारपुर प्रखंड अंतर्गत खँजहापुर पंचायत में है, जहां 24 अक्टूबर को मतदान होना है। और इस वक्त हमारे साथ इस पंचायत से पहली बार मुखिया उम्मीदवारी दे रहे हैं रानी देवी जी, जिनके पति समाज सेवी रामसखा महतो जी हैं। आइए उनसे बात करते हैं, वो मुखिया का के पद से चुनाव लड़ने का विचार कहाँ से लाए।
मेरे पति राम सखा महतो जी हैं, हमेशा समाज सेवा में लगे रहते हैं, गरीब में गरीबों के सुख दुख में रहते हैं। उनसे उनसे ही मुझे शिक्षा मिली, मैं भी समाज सेवा करूं।
क्या मुद्दा है आपका इस बार चुनाव में आने का?
वर्तमान मुखिया जो रहे वो कभी जनता को सम्मान नहीं लिए, तानाशाही व्यवस्था को बनाकर रखा। जनता सम्मान की भूखी है और मैं सम्मान हमेशा दे देती हूँ।
आइए बात करते हैं रानी देवी के पति समाज सेवी रामसखा महतो जी से कि वो इस बार किन विभिन्न मुद्दों पर और क्या इनके पंचायत की स्थिति है जो अपने पत्नी को चुनाव में उतारे हैं।
जी नमस्कार। पंचायत राज का चुनाव 2021 जब पंचायत राज गठन हुआ है, ये पांचवा चुरा चुनाव खँजहापुर का ही नहीं पूरे बिहार का है। इस पंचायत का मुद्दा मुझे पाँच वर्षों से लग रहा था कि जिसको 2016 में जनता मालिक अपना जनादेश दिए, जिनके वोट पर इस पंचायत का एक प्रतिनिधि रूप में ज्ञान कला मैडम सुशोभित हुए और जनता उनसे अभी तक कमी महसूस किया। ज्ञान कला मैडम तो कभी पाँच साल में जनता के बीच में तो गए ही नहीं। आज वोट मांगने की अगर बारी है तो वो जनता के बीच गए हैं। जनता ने उनसे सवाल किया है कि आप पाँच साल से कहाँ थे। मेरा चुनाव लड़ने का कोई मकसद नहीं था, मकसद यही कि मेरे पत्नी ने मेरे समाज में हर लोगों के दुख सुख में गरीब गुरबा के साथ हमेशा देखी, इनमें भी अपने आप में प्रेरणा आई, इनमें अपने आप ज्ञान आया कि अगर आप बिहार का और दिल्ली का राजनीतिक करते हैं इस समाज के आशीर्वाद से, युवाओं के सहयोग से, माँ बहनों के आशीर्वाद से, तो मुझे भी अपना अभिलाषा है कि मैं भी इस समाज में मुखिया रूप में ही लोगों को सेवा करने का हिम्मत करती हूँ। अगर मुझे आप इजाज़त देते हैं तो मैं भी मुखिया में चुनाव लड़नी चाहती हूँ। मैं शोहर स्वीकार किया और इसलिए स्वीकार किया कि आधी आबादी, आधी आरक्षण महिला का है और जनरल सीट खँजहापुर पंचायत का जनरल सीट है और खँजहापुर के बेटी ग्यारह नंबर वार्ड का बेटी हैं और खँजहापुर ही पंचायत में आठ नंबर के बहू हैं। लोगों को ये तो सौभाग्य मिला है कि इसी गांव का बेटी, इसी गांव का बहू और सबों को लोगों ने बनाए हैं। जो लोग कभी समाज से नहीं रख रहे थे, मतलब उन लोग को भी मौका दिए हैं। और राम सखा तो जिंदगी भर इस गरीब गुरबा के लिए अपने जिंदगी को एक एक ब्लड के कतरा बहाने का काम किया है। कभी अपने इमारत पर सोचे नहीं है कि मेरी इमारतें मजबूतें हों। मैंने ज़िंदगी भर सोचा है कि मेरे समाज की इमारतें कैसे मजबूत हो, छात्र की कैसे आगे भविष्य उसका उज्जवल हो, युवाओं की कैसे रोजगार लगे, माँ बहनों की कैसे सम्मान मिले। मैं इसकी लड़ाई मैं अपने जब से मुझे सूझबूझ आया, आया है, मैंने लालू यादव जी का विचारधारा, सामाजिक विचारधारा के लेके मैं अपने जनता के बीच आगे बढ़ते आए हैं। मेरे भावना में ए टू ए टू जेड लोग मेरे लिए सम्मानित हैं। माँ बहनों को मैं सम्मान देना जाना हूँ, मैं युवाओं को सम्मान देना जाना हूँ, मैं बुद्धिजीवियों को सम्मान देना जाना हूँ, मैं छात्र को सम्मान देना हूँ, सम्मान देना जाना हूँ। इसका प्रत्यक्ष है कि खँजहापुर के जब पुस्तकालय जर्जर पड़ा हुआ था, यही राम सखा अपने मजदूरी से उसको रंग रोगन कराने का काम किया है। जब हाई स्कूल में छात्र नौजवानों और लोगों को दौड़ने में कठिनाई हो रहा था, मैंने हमसे आए हमारे बीच सैकड़ों छात्र और नौजवान, उन्होंने कहा कि सर मेरे इस ग्राउंड में मिट्टी डालने का काम करें। मैंने किया है। मैंने गरीब गुरबों को हर समय दिल में लगा के रखा है। मैंने गरीब को, हर गरीबों को ठंड के मौसम में माँ बहनों और बुद्धिजीवियों और बूढ़े पिता को मैंने कम्बल देने का काम किया हूँ। मैंने इस समाज को विकसित करने के लिए, विकास करने के लिए मैंने शिक्षा पदाधिकारी बेगूसराय के नेतृत्व में मैंने तीन सौ ग्यारह छात्र को फर्स्ट डिवीजन मैट्रिक का और मिन इंटर का फर्स्ट डिवीजन छात्र को मैंने अपने खँजहापुर मिडिल स्कूल पर उनको मेडल, बुके, डायरी और माला दे के सम्मान देने का काम किए हैं कि वो अपने प्रेरणा से सीखें कि मैं आज कुछ कर दिखाया हूं समाज में तो मुझे सम्मान मिला है। मैंने शिक्षा के लिए आदी हूं, मैं समाज की व्यवस्था के लिए आदि हूँ। मैं समाज में स्वास्थ्य कैसे बढ़िया बढ़िया रहे, मैं उसके लिए आदि हूँ। मेरे समाज में भाईचारा कायम कैसे रहे, मैं उसके लिए आदि हूँ। मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं जनता मालिक से यही अपील करता हूँ कि मैंने 20 साल से आपके साथ कंधे में कंधे चला के रहा हूँ, हर दुख सुख में आपके साथ खड़ा रहा हूँ। मैं हर गरीबों के घर तक, झोपड़ी तक जाने का काम किया हूँ। आज एक वक्त आया है कि मेरी पत्नी का अभिलाषा जगह है कि मैं तो समाज में 20 साल से सेवा कर रहा हूँ, लेकिन आज मेरे धर्म पत्नी का अभिलाषा जगह है कि एक मुखिया पद में मुझे भी समाज में सेवा करने का मौका मिले। मैं खँजहापुर के नौजवानों, छात्रों और अभिभावकों और माँ बहनों से अपील करता हूँ कि 20 साल का मैं आपका सेवक हूँ और आपने सभी को मौका दिए हैं। जितने उम्मीदवार हैं सभी सम्मानित इसी समाज के लोग हैं और आपने सबों को मौका दिए हैं। मैं आपसे अपील करता हूं कि आप रानी देवी पति राम सखा महतो जो आपका 20 साल से सेवक बन के काम किया है, आप इन्हें मौका दें। और मैं विश्वास दिलाता हूं कि आने वाला दिन अगर कल आप हमें सम्मान दिए तो मैं ये जो है तानाशाही मिटा दूंगा और आने वाला दिन जो होगा, ये जो भ्रष्ट ये व्यवस्था है कि इंदिरा आवास में एक लाख बीस हजार गरीबों का लूट रुपया मिलता है, लेकिन मेरे जैसे प्रतिनिधि का पॉकेट में उस गरीब का खून का कतरा जिन्होंने सरकार एक दान के रूप में देता है और उसको उन्हें तीस हजार रुपया लेने का शोषण करता है। पहला मेरा संकल्प है कि इसको मिटा देंगे और इसके साथ साथ जितना भी समाज में बुराई है मैं मिटाने का संकल्प लेता हूं। मुझे जान रहे या जाए, लेकिन समाज को मैं गरिमा को गिरने नहीं दूंगा, समाज को सम्मान को मैं कभी गिरने नहीं दूंगा। हौसला से मैं उड़ान भरा हूं। अभी तो जमीन खँजहापुर की धरती से रानी की अंगड़ाई ली है, ये जमीन की पटना और दिल्ली की आवाज़ बन के रहेगी। मैं आपसे अपील करता हूं, निवेदन करता हूं कि आपने सबों को मौका दिए हैं। अगर रानी देवी आपका एक राम सखा के साथ सेवा करने की अपनी इच्छा रखे हैं, मैं आपसे निवेदन करता हूं कि आप सभी जनता सम्मानित हैं, सभी उम्मीदवार सम्मानित हैं। और अंतिम मैं यही कहूँगा कि आपने सबको मौका दिए हैं, इस बार रानी मौका, रानी देवी को मौका दें और आपका एक आदर्श समाज का ये निर्माण करने का कोशिश करेंगे। और मैं इनको जिस तरह 20 साल से आपके बीच में रहे हैं, मैं इनको साथ में दे के मदद करने का काम करेंगे। और मैं आपको इतना अपने ज़िंदगी में संकल्प लेता हूं कि अगर काश ये दिन ला दिए तो आप रानी देवी के नाम से मुखिया जानिएगा, बल्कि राम सखा के नाम से नहीं। अगर रानी देवी का राम सखा महतो पति हो सकते हैं, इनको सहयोगी हो सकते हैं, लेकिन मुखिया नहीं। मुझे नारी का अपमान बर्दाश्त नहीं है, क्योंकि मुखिया का यहाँ आरक्षण में जनरल महिला का सीट है। मुखिया बनते हैं कोई महिला, और महिला को कोई नहीं जानते हैं, लेकिन उसको जानते हैं कि वो राम सखा मुखिया तो श्याम मुखिया, राम मुखिया ये मैं होने नहीं दूंगा। मैं संकल्प लेता हूं कि आपने अगर बनाइएगा तो रानी देवी के नाम से मुखिया जानिएगा। राम सखा आपका सामाजिक कार्यकर्ता है और सामाजिक कार्यकर्ता बन के आपके एक एक लहू के कतरा को मैं कर्ज उतारने का प्रयास करूंगा। मैं इसी के साथ मैं तमाम ग्रामवासियों और, और खँजहापुर वासियों से मैं निवेदन करना चाहता हूं कि ऐसे सेवक का आप मौका दें और आपका एक बेह-, बेहतर विकल्प आपके सामने है। और ये ए टू जेड लोगों के दिल में है राम सखा और रानी। बस इसको 24 तारीख के आने वाला दिन जो महापर्व है, जिस दिन आपकी चुनौती की दिन है, जो लोग 5 साल आपको सम्मान नहीं देने का काम किया है, कल 5 साल उसका बारी था, लेकिन जनता मालिकों आज आपका बारी है, आपका बारी है। एक एक मत आप सोच विचार कर अगर लगे तो रानी देवी के चुनाव चिन्ह चिमनी छाप पर आप मोहर लगाने का काम करेंगे। जय खँजहापुर की जनता, अभिभावकों, नौजवान साथियों, माँ बहनों, मैं ज्यादा संकल्प करने के लिए नहीं आया हूं। मुझे आदत है कहना कम है, करना मुझे पसंद है। मैं करके दिखाऊंगा, रानी देवी का सहयोग करके मैं करके दिखाऊंगा। जय हिंद, जय जवान, जय किसान, जय खँजहापुर के अभिभावकगण और मेरे चाहने वाले, मेरे अभिभावक, चाहने वाले युवाओं शक्ति और चाहने वाले माँ। मैं बस इसी के साथ मैं अपना वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।
तो अभी आप सुन रहे थे रानी देवी और रामसखा महतो जी को, जिनके पास पंचायत के विकास के लिए अनेकों योजनाएं हैं। आगे देखना है कि 24 अक्टूबर को मतदान तिथि को जनता किस रूप में इनका साथ देती है। जनता से ये अपील कर रहे हैं पंचायत के विकास के लिए बने रहिए BT News Bihar के साथ।